हेलो दोस्तों, मैं मयंक abstractias से आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, एंशिएंट हिस्ट्री की हमारी ये फोर्थ क्लास है। पिछले क्लास में हम लोगों ने वैदिक पीरियड के बारे में पढ़ा और आज हम महाजनपद काल के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट दोस्तों, मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि वैदिक पीरियड को हम लोग दो भागों में बांट कर पढ़ते हैं, ऋग्वैदिक काल और लेटर ऋग्वैदिक पीरियड। तो दोस्तों, जो लेटर ऋग्वैदिक पीरियड था उसमें भी मैंने बताया था आप लोगों को कि जो जन थे वो अब जनपद में कन्वर्ट होने लग गए थे और ये मोनार्की फॉर्म था। और जो ये जनपद थे धीरे-धीरे वो भी आपस में मिलकर महाजनपद में बदल गए थे। तो आज हम लोग पढ़, पढ़ेंगे महाजनपद के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। महाजनपद के बारे में हमें कहाँ कहाँ से जानकारी मिलती है, पहले इसके बारे में देख लेते हैं दोस्तों। इसके स्रोत क्या क्या हैं दोस्तों। इसका जो है ज-, जानकारी हमें बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य दो जगहों से भी मिलती है और भी कई जगहों से मिलती है, जैसे महाभारत है, रामायण है, इन सब में भी इसकी जानकारी मिलती है। तो बौद्ध साहित्य का एक, अ, ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय। ठीक है दोस्तों, इसमें 16 महाजनपद के बारे में बताया गया है और जैन लिटरेचर है, जैन टेक्स्ट है, भगवती सूत्र और परिशिष्ट पर्वन, इसमें भी 16 महाजनपदों के बारे में बताया गया है। क्योंकि दोस्तों महाजनपद काल में ही बौद्ध और जैन धर्म का उदय हुआ था, इसलिए इन ग्रंथों के, ग्रंथों में महाजनपद के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ मिलती हैं। दोस्तों, महर्षि पाणिनि द्वारा रचित अष्टाध्यायी ग्रंथ है। अष्टाध्यायी एक व्याकरण का, अ, संस्कृत ग्रामर का एक, अ, ग्रंथ है। उसमें जो है 22 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, लेकिन अन्य किसी ग्रंथ में नहीं मिलता है, इसलिए इसको हम लोग ज़्यादा नहीं मानते हैं। और सबसे ज़्यादा इतिहासकारों द्वारा 16 महाजनपद को ही मान्य, मान्यता दी, दी गई है। ठीक है दोस्तों, आइए आगे देखते हैं हम लोग। ये मैप है उस समय का, और ये देखिए कंबोज, गंधार, ये इंडिया के बाहर दो थे, कुरु, पांचाल, कौशल, वज्जी, मल्ल, अंग, महा, अ, मगधा, काशी, चेदी, वत्स, अस्मक, अवंती, मत्स्य और ये सूरसेन, ये सब जो थे महाजनपद थे 16 हमारे। ठीक है दोस्तों, आइए अब इन सब के बारे में थोड़ा-थोड़ा जानते हैं। ठीक है दोस्तों।
ये हमने लिस्ट बनाया है, इसमें हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों पहले हम पढ़ते हैं मगध के बारे में। इसकी राजधानी कहाँ थी? गिरिब्रज, राजगीर। और जो इसका भी प्रेजेंट लोकेशन है वो है पटना गया का जो रीजन पड़ता है गंगेटिक प्लेन के पास, तो वो एरिया अभी वर्तमान का है। उस समय मगध पूरा उसी एरिया पे था। और इसका डिफरेंस कहाँ से मिलता है, मगध के बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है? तो अथर्ववेद है जो चौथा वेद है, उसमें इसकी जानकारी मिलती है। और उसमें ये भी कहा गया है कि Magadh was semi Brahmanical place, यानी वहाँ पे ब्राह्मण के साथ साथ अन्य जातियाँ भी थी, यानी पूजा पाठ भी होता था लेकिन कम होता था, बाकी अन्य जातियाँ भी थी वहाँ पे। और मोस्ट पावरफुल किंगडम, दोस्तों सोलह महाजनपदों में सबसे जो शक्तिशाली जो जब महाजनपद था वो मगध था। ठीक है दोस्तों, इन सब के बारे में हम लोग डिटेल बाद में पढ़ेंगे आगे कल वाले क्लास में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है अंग। अंग इसकी राजधानी क्या थी? चंपा थी। इस, इसका जो प्रेजेंट लोकेशन है भागलपुर और मुंगेर का रीजन है, ये बिहार में पड़ता है, बिहार में पड़ता है। तो भागलपुर और मुंगेर का जो रीजन है वो अंग का जो था उस समय का क्षेत्र था। इसका रेफरेंस कहाँ से मिलता है? तो महाभारत से मिलता है दोस्तों। आपने महाभारत में देखा होगा तो उसमें देखा होगा कि दुर्योधन ने कर्ण को अंग देश का जो है राजा बनाया था, तो उससे ये जानकारी मिलती है। और अथर्ववेद में भी इसकी जानकारी है, अंग का उल्लेख मिलता है। ठीक है दोस्तों, और जो ये जो है अंग जो है मगध में मिला लिया गया था कब? जो बिंबिसार एक राजा थे हर्यंक डायनेस्टी के, हर्यंका डायनेस्टी के, तो उनके शासनकाल में इन्होंने अंग को अपने मगध में मिला लिया था, मगध राज्य में मिला लिया था। मतलब मगध, मगध शक्तिशाली था तो उन्होंने कैप्चर कर लिया था उसको। ठीक है दोस्तों, ये दोनों मगध और ये, ये अभी वर्तमान में बिहार में है दोस्तों, ये भी बिहार में है, ये भी बिहार में है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है वज्जी। वज्जी, वज्जी दोस्तों आठ जो आठ राज्य थे उनका जो है वज्जी आठ राज्यों का एक संघ था, इसको गणराज्य बोले, बोलते थे, गणराज्य, या फिर इसको वज्जी संघ भी बोला जाता था। ठीक है दोस्तों, इसकी राजधानी क्या थी? वैशाली। और अभी क्या लोकेशन है इसका? तो तिरहुत पड़ता है बिहार में, ये भी बिहार में ही है, तो तिरहुत पड़ता है उसका रीजन। और नॉर्थ गंगा रीजन जो है, बिहार में जो गंगा पास करके आती है, तो उसका जो नॉर्थ रीजन है वो इसकी प्रेजेंट लोकेशन है। दोस्तों यहाँ पर मैंने बताया कि आपको आठ राज्य यानी आठ कबीलों, मतलब आठ राज्य जो थे आठ कबीलों द्वारा बनाए गए थे। उनमें से कुछ कबीलों के नाम है, जैसे लिच्छवी थे वहाँ पे, वैदेही थे, जांत्रिक थे, वज्जी थे, मतलब बहुत सारे थे। तो उसके बारे में भी हम लोग जब पढ़ेंगे तो उसमें चर्चा करेंगे आगे। नेक्स्ट है दोस्तों काशी। दोस्तों मैंने ऊपर बताया अंग, अंग, मगध, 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 अंग और वज्जी, ये तीन जो थे बिहार में हैं, वर्तमान बिहार में पड़ते हैं ये तीन महाजनपद। और अब आगे पढ़ते हैं काशी। काशी के बारे में आप लोगों ने सुना ही होगा, वाराणसी जो इसकी राजधानी थी, अभी वर्तमान जो बनारस है वहीं उसी की बात की जा रही है। वर्तमान स्थिति में वहीं होगा, बनारस ही होगा। ठीक है दोस्तों, और ऐसा माना जाता है कि मत्स्य पुराण में लिखा गया है कि जो ये इसका नाम है वर वरुणा नदी बहती है एक बनारस से, और अस्सी घाट है यहाँ पे, और अस्सी नदी भी थी एक जो सूख गई है। तो वर, वर, वरुणा और अस्सी के नाम मिलाकर ही इस क्षेत्र का नाम वाराणसी बना था। वरुणा का वर और अस्सी तो मिला के वाराणसी बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है कोसल। कोसल इसकी दोस्तों दो राजधानी थी, उत्तर जो नॉर्थ है श्रावस्ती थी, और जो साउथ की राजधानी थी कुशावती थी। ठीक है दोस्तों, वर्तमान जो प्रेजेंट लोकेशन है इसका फैजाबाद अवध, ये ईस्टर्न, ईस्टर्न यूपी में पड़ता है दोस्तों। <clears throat> इसके राज, राजा थे प्रसेनजीत। ठीक है दोस्तों, प्रसेन, प्रसेनजीत इसके राजा थे। ठीक है, आइए नेक्स्ट देखते हैं। मल, मल, मल ये भी एक महाजनपद था। इसकी राजधानी थी कुशीनगर या फिर पावा। ठीक है दोस्तों, कहीं कहीं कुशीनारा भी आता है, पढ़ने को मिलेगा आपको, लेकिन कुशीनगर या फिर पावा दो मतलब कई जगह में नाम में डिफरेंस है, इसलिए दोनों नाम साथ में लेके चलते हैं। आप लोग दोनों नाम याद कर लीजिएगा।
इसका जो प्रेजेंट लोकेशन है देवरिया में है। देवरिया पड़ता है, ये भी यूपी में ही पड़ता है दोस्तों। देवरिया यूपी, यूपी का एक डिस्ट्रिक्ट है। इसका रेफरेंस कहाँ से मिलता है दोस्तों? तो ये बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट जो हैं, ग्रंथ हैं, और महाभारत, इन सब में मल्ल का जो है मिलता है उल्लेख। नेक्स्ट है दोस्तों वत्स। ये वत्स है दोस्तों, वत्स। वत्स किसको बोलते हैं दोस्तों? ये जो है इलाहाबाद जो का जो एरिया है, प्रयागराज, मिर्ज़ापुर, इनका जो रीजन है उसको वत्स बोलते हैं उस समय। इस समय, उस समय इसकी राजधानी क्या थी? कौशाम्बी थी। इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। इसको वंश भी बोला जाता था। और ये जो है central city for economic activities, मतलब अर्थव्यवस्था का जो व्यापार का जो है ये केंद्र, केंद्रीय शहर था, सेंट्रल सिटी था ये। तब यहाँ पे व्यापार का ज़्यादा होता था। जैसे हम लोगों का व्यापारिक मुंबई है जैसे अर्थ इकोनॉमिक सिटी बोलते हैं उसको, उसी तरह उस समय ये वत्स था, ठीक है। और इसके बारे में कि after the rise of Buddha the ruler Udayin made Buddhism a state religion. मतलब जब बुद्धिज़्म उस समय आ गया था दोस्तों, तो जो वहाँ जो राजा थे उदयन, वो जब राजा बने तो उन्होंने उस राज्य का जो नेशनल जो होता है रिलीजन, स्टेट का कोई रिलीजन जो होता है वो उसको बुद्धिज़्म घोषित कर दिया वहाँ का, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कुरु। कुरु इसके बारे में भी आप लोग महाभारत में देखे होंगे। कुरु राज्य, कुरुवंश के थे पांडव सब, तो वही कुरु की बात हो रही है। इसकी राजधानी थी इंद्रप्रस्थ था। अभी भी दिल्ली का जो क्षेत्र पड़ता है इंद्रप्रस्थ। इसका मॉडर्न लोकेशन देख लेते हैं हम लोग। मॉडर्न जो हरियाणा है, दिल्ली, मेरठ और गाज़ियाबाद का जो रीजन है, जो मिला हुआ रीजन है, वो कुरु महाजनपद में आता था पहले, ठीक है दोस्तों। और इसका कहा जाता है ऐसे कि the area around Kurukshetra was apparently the site for Kuru Mahajanapada. मतलब जो कुरुक्षेत्र में जो लड़ाई हुई थी महाभारत की, वो जो रीजन है अभी हरियाणा में जो पड़ता है कुरुक्षेत्र, वो जो था कुरु महाजनपद का ही एक हिस्सा था। और इसका जो रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस, तो यहाँ पे जो बाद में जो आगे चल के इसका जो जो मोनार्की था पहले वो ख़त्म करके वहाँ पे अब रिपब्लिक गणतंत्र शासन ला दिया गया था वहाँ पे, ठीक है दोस्तों। रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस ला दिया गया था, जैसे वहाँ पे वज्जी संघ में था।
ठीक है, नेक्स्ट है पांचाल। इसके बारे में भी महाभारत से आपको मिला होगा, पांचाली द्रौपदी के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो उसी की बात हो रही है यहाँ पर। वो भी एक महाजनपद था, उसकी दो राजधानियाँ थी, अहिक्षेत्र और दूसरा था काम्पिल्य। ठीक है, वेस्टर्न पं, पंच जो पंचाल था ये दो भागों में बटा हुआ था। जो पश्चिमी पंचाल था उसकी राजधानी थी अहिक्षेत्र और जो पूर्वी पंचाल था उसकी राजधानी थी काम्पिल्य। ठीक है, इसका प्रेजेंट लोकेशन देख लेते हैं। Rohilkhand division, upper Gangetic plains of today's Uttar Pradesh and Uttarakhand. ठीक है दोस्तों, जो रोहिलाखंड का जो एरिया है वो और अपर गैंगेटिक प्लेन है जो उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड का जो रीजन मिल के होता है वो जो एरिया है पांचाल का एरिया था। ठीक है, इसके बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। Later the nature of governance shifted from monarchy to republic. मतलब यहाँ पर भी आगे चल के बाद में बहुत मोनार्की फॉर्म में पहले गवर्नमेंट था, वो चेंज करके यहाँ पे रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कर दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों सूरसेन। सूरसेन मथुरा, इसकी कैपिटल थी मथुरा। मथुरा वहीं जहाँ कृष्ण जी पैदा हुए थे, उसी के उसी के बारे में बात हो रही है। ठीक है, यहाँ का राजा था कंस, कंस राजा था यहाँ का। ठीक है दोस्तों, तो इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। This place was a centre of Krishna worship at a time of Megasthenes. तो मेगास्थनीज एक यात्री था, वो जब इंडिया आया था तो उस समय यहाँ ये जो है क्षेत्र जो है मथुरा और सूरसेन का जो एरिया है वो कृष्ण की पूजा के लिए बहुत ज़्यादा विख्यात था। ठीक है दोस्तों, आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है चेदी। ठीक है, तो चेदी ये भी महाजनपद था एक, इसका ये भी यूपी में पड़ता है। ठीक है दोस्तों, और इसकी राजधानी थी सुक्तिमती या फिर कहीं कहीं सोथीवती भी आता है नाम, जिक्र होता है। ठीक है, नाम में इतना नहीं रखा है, आप लोग दोनों याद कर कर लीजिएगा। ऑप्शन में कभी कभी सुक्तिमती को सोथीवती दे देता है। ठीक है दोस्तों, और ये इसकी प्रेजेंट लोकेशन जो है Bundelkhand division of Madhya Pradesh region को जो का जो रीजन है, मध्य प्रदेश में जो बुंदेलखंड का जो रीजन है वो जो है चेदी महाजनपद का जो रीजन था उस समय। ठीक है दोस्तों, इम्पोर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं हम लोग। This was mentioned in the Rigveda. ठीक है, ये इसका जो रेफरेंस जो है ऋग्वेद से मिलता है हमें। नेक्स्ट है अवंती। अवंती ये भी एक महाजनपद था, ये भी यूपी में पड़ता है दोस्तों।
ठीक है, एमपी। सॉरी दोस्तों, ये यूपी में नहीं पड़ता है, अवंती जो है एमपी में पड़ता है। ठीक है दोस्तों, एमपी मध्य प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, और इसकी भी दो राजधानियाँ थी, नॉर्थ का उज्जैन थी और सो साउथ है उसकी राजधानी थी महिष्मती। ठीक है दोस्तों, वो बाहुबली वाला महिष्मती मत याद रखिएगा, उसी से रिलेट करके याद कर लीजिए। इसकी साउथ की जो कैपिटल थी वो महिष्मती थे। ठीक है, और प्रेजेंट लोकेशन इसका देख लेते हैं। मालवा और विंध्य का जो रीजन है उस समय का रीजन था। और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं इसका। Avanti was significant in relation to the rise of Buddhism. और बुद्धिज़्म के समय अवंती जो है काफ़ी दोनों में सिमिलरिटी थी। सिमिलरिटी का मीन्स कि जो अवंती है वो बुद्धिज़्म को बहुत ज़्यादा मानता था और बुद्ध का जो है रिलेशन भी था उज्जैन में। ठीक है दोस्तों, तो हम आगे देखेंगे इसके बारे में डिटेल से। और नेक्स्ट है मत्स्य, ये भी एक महाजनपद था, राजस्थान में पड़ था। इसकी राजधानी है विराटनगर और इसका प्रेजेंट लोकेशन जो है अलवर, भरतपुर और जयपुर, ये तीन डिस्ट्रिक्ट हैं राजस्थान के। वहाँ जो है इसका ये जो फैला हुआ था इसका पूरा रीजन, ठीक है, इसका जो कवर्ड एरिया था अलवर, भरतपुर और जयपुर जो था डिस्ट्रिक्ट, उसमें ये पूरा कवर्ड था। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। It was situated to the west of the Panchal and south of the Kurus, यानी कह रहा है कि ये जो ये मत्स्य जो महाजनपद था वो जो पांचाल जो है महाजनपद उसके वेस्ट में था और कुरु जो जनपद है महाजनपद उसके दक्षिण में स्थित था। ठीक है दोस्तों, और नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है अस्मक। ठीक है, अस्मक या फिर असका, असक बोलते हैं, नाम अलग-अलग किताबों में अलग लिखा गया था, इसलिए मैंने दोनों नाम डाल दिया दोस्तों कि आप लोग दोनों ही याद रखें, अस्मक या फिर असक। ठीक है, इसकी राजधानी में भी बहुत डाउट है, तो कई कई किताबों में अलग-अलग चीज़ें लिखी हुई हैं, तो मैंने नाम डाल दिया है तीनों अलग-अलग किताबों में मिला था मुझे। तो पोटली, पोटाना या फिर पोडाना। ठीक है दोस्तों, पोटली, पोटाना या फिर पोदाना, तीनों नाम याद कर लीजिएगा आप। और ये कहाँ थी, अभी प्रेजेंट लोकेशन क्या है, bank of the Godavari river, ये महाराष्ट्र में है दोस्तों। ठीक है, एम एच महाराष्ट्र में। ठीक है दोस्तों, और इसके अलावा देख लेते हैं दोस्तों और नेक्स्ट, नेक्स्ट दो है कंबोज। कंबोज जो है ये आउटसाइड ऑफ इंडिया है, ये पड़ता है आपको कश्मीर और हिंदुकुश, ठीक है, उस रीजन में पड़ता है, हाजरा डिस्ट्रिक्ट है।
हाजरा डिस्ट्रिक्ट है पाकिस्तान का, और ये हिंदू कुश जो है थोड़ा सा अफ़गानिस्तान का हिस्सा आता है, तो वो मिला के था, ठीक है। इसकी कैपिटल क्या है? राजपुरा, हाटक या फिर पुंछ। जो हमारे कश्मीर का जो पुंछ का इलाका है वो उसी की बात हो रही है यहाँ पे, वो इसकी राजधानी थी उस समय, ठीक है। और कई जगह ये बात कहा जाता है, कई जो है रिसोर्सेज से पता चला है कि जो है कंबोज जो था ये गण रिपब्लिक था, यानी यहाँ पर भी रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी, ठीक है। और गांधार, नेक्स्ट है गांधार, इसके बारे में भी आपको महाभारत में सुनने को मिला होगा, जो गांधारी थी धृतराष्ट्र की पत्नी दुर्योधन की माँ, वो जो है यहीं की थी, गांधार की थी, ठीक है। तो इसकी राजधानी क्या थी? तक्षशिला। आपने चंद्रगुप्त मौर्य सीरियल देखा होगा या फिर पढ़ा होगा कहीं, तो तक्षशिला से चाणक्य पढ़ के आए हों, वहाँ पे आचार्य थे, सुना होगा आपने, तो उसी तक्षशिला की बात हो रही है। तो तक्षशिला और पुष्कलावती, इसकी भी दो राजधानियाँ थीं गांधार की, ईस्ट और वेस्ट। ईस्ट की तक्षशिला और वेस्ट की पुष्कलावती, ठीक है। और इसका प्रेजेंट लोकेशन क्या है? सॉरी ये गलत हो गया दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ पे नहीं होगा ये, ये अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान का जो है थोड़ा सा हिस्सा आता है वो बीच का, ठीक है दोस्तों। और इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। ये covered the regions between Kabul, हाँ देखिए दोस्तों है ना यहाँ पे काबुल अफगा अफगानिस्तान का पड़ता है हिस्सा, Rawalpindi in north western provinces, Peshawar और Pothohar plateau and on the Kabul river, जो काबुल नदी है अफगानिस्तान की उसका जो रीजन है, और रावलपिंडी जो है पाकिस्तान का है, और ये जो है पेशावर, ये सब का जो एरिया था ये गांधार का रीजन था उस समय का, ठीक है दोस्तों। और अथर्ववेद से इसकी एक रेफरेंस मिलता है इसका, ठीक है दोस्तों। एक बार हम लोग देख लेते हैं क्या क्या हम लोगों ने देखा, ठीक है। एक बार देख लेते हैं दोस्तों शुरू से, <clears throat> फिर से रिवीजन कर लेते हैं। इसका कहाँ से मिलती है इसका एविडेंस? बौद्ध बौद्ध लिटरेचर अंगुत्तर निकाय और जैन साहित्य भगवती सूत्र से मिलता है दोस्तों, ठीक। सोलह महाजनपद थे और, और जो है इसका मैप देख लीजिए आप, ये देखिए ये कंबोज है यहाँ पे और यहाँ पे गांधार है, ठीक है दोस्तों। ये हिंदू कुश पुंछ का इलाका है और ये देखिए कुरु है हमारा दिल्ली का एरिया है। और ये देखिए कोसल, पांचाल, वज्जी, ये सब देख लीजिएगा आप, अच्छे से नोट कर लीजिए कर लीजिएगा। नेक्स्ट है देख लीजिए मगध, अंग, एक दो।
मगध देख लीजिए दोस्तों, मगध, अंग पढ़ लिया हम लोगों ने इसके बारे में। वज्जी, ये तीन जो थे बिहार में थे। काशी, कौशल, मल, वत्स, कुरु, पांचाल, सूरसेन, चेदी, ये आपके आठ जो थे यूपी के थे। और अवंती मध्य प्रदेश में एक था, अभी वर्तमान का जो है मत्स्य ये राजस्थान में था। अस्मक एक साउथ का ये था, इसके अलावा साउथ में और कोई जनपद नहीं थे, महाजनपद नहीं थे, वो ये था अस्मक। ठीक है दोस्तों, कंबोज और गंधार ये आउटसाइड ऑफ इंडिया थे। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ते हैं और थैंक यू. और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ें, वहाँ पे आपको सारे नोट्स अवेलेबल हैं और वहाँ पे क्लास की टाइमिंग और जितने भी वीडियोज़ वहाँ पे आपको मिल जाएंगे आराम से। ठीक है दोस्तों, पसंद आया तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो हमारे नए स्टूडेंट जुड़ जुड़ रहे हैं हमसे, वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।